Hello friends, बहुत बहुत स्वागत है आपका English Advantage की ऑनलाइन क्लासेस में। Friends, इस वीडियो में मैं आपको सेंटेंस करेक्शन के बारे में बताऊंगा और ये सेंटेंस करेक्शन आपके लिए Sentence Improvement और क्लोज टेस्ट में के लिए भी बेहद इंपॉर्टेंट रहेंगे, यूजफुल रहेंगे। और ये सारे सेंटेंस करेक्शन मैंने लास्ट ईयर के 10 ईयर्स के क्वेश्चन पेपर से लिए हैं और सभी एग्जाम्स में आ चुके हैं। ये पर्टिकुलरली IBPS bank PO के लिए ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है और इसके अलावा IBPS clerk और SSC CGL के डिफरेंट एग्जाम्स के लिए ये बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेगा आपके लिए। तो चलिए शुरुआत करते हैं। ये वीडियो हिंदी लैंग्वेज में रहेगा और इसका इंग्लिश वर्जन आप देखना चाहते हैं तो इंग्लिश की प्लेलिस्ट में आप देख सकते हैं डेफिनेटली। तो चलिए शुरुआत करते हैं। देखिए, ये फर्स्ट सेंटेंस है और फर्स्ट सेंटेंस रेड कलर में लिखा हुआ है और ये है आपका एक्सप्लेनेशन और ये है ग्रीन कलर में करेक्ट सेंटेंस। तो यहाँ पर सारे ऐसे सेंटेंस लिए हैं मैंने जो इनकरेक्ट हैं, लेकिन आपके एग्जाम में कुछ नो एरर वाले सेंटेंस भी आते हैं, तो उस चीज़ का भी आप ध्यान रखिए, नो एरर वाले सेंटेंसेस का। देखिए, they lose focus and become mesmerised by all the advices available in print and online about why companies should change. बहुत अच्छा सेंटेंस है ये, IBPS bank PO का ही सेंटेंस है ये। तो इसमें इस तरह के सेंटेंसेस को करेक्ट करने का एक सही तरीका ये होता है कि इसके हर पार्ट को सही तरीके से देखा जाए, फर्स्ट पार्ट को, सेकंड पार्ट को, थर्ड पार्ट को, तो उसमें एरर जल्दी से निकल के आ जाती है। देखिए, इसमें एरर क्या है, इसमें ये एरर है एडवाइसेस, क्योंकि एडवाइसेस एक अनकाउंटेबल नाउन है और इसमें हम एस नहीं लगाते, ठीक है। इसमें अगर काफ़ी सारी एडवाइसेस के बारे में आपको बात करनी है तो आप बोल सकते हैं पीसेस ऑफ एडवाइस, ठीक है। पीस आप लगा सकते हैं लेकिन एडवाइस में आप एस नहीं लगाएंगे। जैसे कुछ और वर्ड्स मैंने दिए हैं यहाँ पर, ये एग्जाम में आते रहते हैं। वैसे तो बहुत सारे वर्ड हैं लेकिन ये ऐसे वर्ड हैं जो एग्जाम में आते रहते हैं, तो इसलिए मैंने यहाँ को इनको सेलेक्ट किया है। जैसे एडवाइस है, पोइट्री है, पोइट्री पोएम्स का एक कलेक्शन होता है, तो पोइट्री में भी आप एस नहीं लगाते, पोएम में आप एस लगा सकते हैं लेकिन पोइट्री में आप एस नहीं लगाते। फर्नीचर, इसमें एस नहीं लगाते। सीनरी, सीन्स में आप एस लगा सकते हैं, सीन, सीन का प्लूरल होगा सीन्स, तो सीनरी में प्लूरल नहीं लगाएंगे आप। इंफॉर्मेशन में भी एस नहीं लगाते और ट्रांसपोर्टेशन। तो ये वर्ड आप याद रखिए, वैसे तो बहुत सारे वर्ड हैं लेकिन ये वर्ड आप जरूर याद रखिए, इन वर्ड्स में हम एस नहीं लगाते। और इसका सही सेंटेंस होगा they lose focus and become mesmerised by all the advice available in print and online about why company should change. तो ये है इसका करेक्ट सेंटेंस और आंसर होगा आपका 2।
तो बहुत इंपॉर्टेंट सेंटेंस है और ये ऊपर जो मैंने वर्ड दिए हैं एक्सप्लेनेशन में, इनको आप ध्यान रखिए। जैसे पोइट्री को मैं पोइट्रीज नहीं बोलूंगा, फर्नीचर को फर्नीचर्स नहीं बोलूंगा, सीनरी को सीनरीज नहीं बोलूंगा, इंफॉर्मेशन को इंफॉर्मेशंस नहीं बोलूंगा। तो इस तरीके से सारे वर्ड इनको आप ध्यान ग्रामर का, और इनको इनमें हम एस नहीं लगाते, एस लगाना गलत है। और यदि आप इनको प्लूरल में बोलना चाहते हैं तो आप बोल सकते हैं पीसेस ऑफ एडवाइस, ठीक है, pieces of furniture, piece of information, जैसे आप बोल सकते हैं इनको। चलिए देखते हैं नेक्स्ट सेंटेंस। ये है आपका next sentence, the proliferation of recommendations. Proliferation का मतलब होता है एक्सपेंशन, उसको फैलाना, ठीक है। The proliferation of recommendations often lead to muddle when change is attempted in any of the organization. इस सेंटेंस का मतलब क्या है? इस सेंटेंस का मतलब यह है कि जब किसी ऑर्गेनाइजेशन में चेंज करने की कोशिश की जाती है, पूरे पूरे पैटर्न को, पूरा फॉर्मेट को चेंज करने की कोशिश की जाती है, तो काफ़ी सारे रिकमेंडेशंस आते हैं और उन बहुत सारे रिकमेंडेशंस की वजह से एक कंफ्यूजन क्रिएट होता है, एक मडल क्रिएट होता है। तो ये सेंटेंस का मतलब है। और ये एक ibps clerk के लिए और IBPS bank PO exam के लिए एक टिपिकल बैंकिंग सेंटेंस आप इसको मान सकते हैं। इसमें क्या होता है इस तरह के सेंटेंसेस में कि ये जो सब्जेक्ट होता है, यहाँ पर जो वर्ब आती है वो सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग आती है, और सब्जेक्ट या तो बहुत लेंथी कर दिया जाता है या बहुत कंफ्यूजिंग कर दिया जाता है, तो स्टूडेंट समझ नहीं पाते कि सब्जेक्ट क्या है। क्योंकि यहाँ पर जो वर्ब यूज होगी जिसमें एस या एस लगेगा वो सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग लगेगा। तो यहाँ पर आपका जो सब्जेक्ट है वो रिकमेंडेशंस नहीं है, यहाँ पर सब्जेक्ट है आपका प्रोलिफरेशन। प्रोलिफरेशन ऑफ रिकमेंडेशंस की हम बात कर रहे हैं, केवल रिकमेंडेशंस की बात नहीं कर रहे हैं। तो प्रोलिफरेशन यहाँ पर सिंगुलर है, इसलिए ये जो वर्ब है ये सिंगुलर में आएगी, यहाँ पर इसमें एस लगेगा तब ये सिंगुलर बनेगी, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर इसमें जैसे एस लगा है क्योंकि प्रोलिफरेशन है, सिंगुलर है, और उसके अकॉर्डिंग ये सेंटेंस आपका सही हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने <clears throat> ये एक्सप्लेनेशन दिया है इसमें, और ये मैंने कुछ वर्ड लिए हैं आपकी वोकेबलरी को इम्प्रूव करने के लिए, और ये वर्ड इसलिए लिए हैं क्योंकि एग्जाम में आते हैं। जैसे मडल का मतलब है कंफ्यूज, मेडल का मतलब है इंटरफियर करना या इंटरवीन करना, ठीक है। हडल का मतलब है इकट्ठे होके साथ में एक जगह इकट्ठे हो जाना, huddle means to crowd together. और रशल का मतलब है स्टील यानी चुराना। रशल का मतलब एक जो सूखे पत्ते होते हैं उनका मूवमेंट होता है उसको भी हम रशल बोलते हैं, लेकिन इसका बेसिक मतलब है चुराना यानी स्टील। तो ये चार वर्ड मैंने यहाँ पर दिए हैं, जिसका मतलब है कंफ्यूज करना, मेडल, ठीक है, मेडल का मतलब है इंटरफियर यानी बीच में दखल अंदाजी करना, हडल का मतलब है टू क्राउड टुगेदर, और रशल का मतलब है स्टील। तो ये चार वर्ड दिए, इनको भी आप याद रखिए, और इस तरीके से ये सेंटेंस आपका करेक्ट हो जाएगा और इसमें आंसर होगा आपका 2।
चलिए नेक्स्ट सेंटेंस देखते हैं। ये है आपका next sentence, employees resorting for malicious method to get faster promotions will be duly punished by the board. ये SBI bank question है और इसमें देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये जो रिजॉर्ट वर्ड है, रिजॉर्ट का मतलब है कि उस चीज को अपनाना या उस चीज का सहारा लेना, ठीक है। लेकिन रिजॉर्ट जो वर्ड है उसके बाद हम हमेशा लगाते हैं टू, उसके बाद कभी भी हम फॉर नहीं लगाते। Employees resorting to malicious method
Promotions will be duly punished by the board. इस सेंटेंस का मतलब ये है कि जो एम्प्लॉयज़ हैं जो गलत तरीके अपनाएंगे प्रमोशन लेने के लिए, जो गलत हथकंडे अपनाएंगे प्रमोशन लेने के लिए, उनको बोर्ड के द्वारा पनिश किया जाएगा। तो ये सेंटेंस का मतलब है। और यहाँ पर मैंने आपकी नॉलेज के लिए और भी सेंटेंस और भी वर्ड दिए हैं जिनके बाद हम हमेशा टू लगाते हैं। <clears throat> सारे इंपॉर्टेंट वर्ड मैंने इसमें इंक्लूड किए हैं। रिजॉर्टिंग टू मतलब किसी चीज़ का सहारा लेना। रिलेक्टेंट टू, रिलेक्टेंट का मतलब होता है किसी काम को करने के लिए विलिंग नहीं होना, अपोजिट वर्ड। रिलेक्टेंट का मतलब है, ठीक है, हो जाना मतलब उसका आदी हो जाना, उसकी आदत।
तो एकस्टम के बाद भी हम टू लगाते हैं, सुपीरियर के बाद भी हम टू लगाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट टू, नेक्स्ट के बाद हम टू लगाते हैं। नेटिव, नेटिव मतलब उस देश का रहने वाला। जैसे यदि मैं बोलूं कि kangaroo is native to Australia, जो कंगारू है या जो कैंगरू है वो ऑस्ट्रेलिया का एक घरेलू जानवर है, ठीक है, तो उसके लिए नेटिव वर्ड यूज होगा। नेटिव के बाद भी हम टू लगाते हैं। और असाइन टू, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है। असाइन के बाद भी हम टू लगाते हैं। असाइन का मतलब होता है किसी को कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी सौंपना या देना। तो ये सारे वर्ड मैं जो एक्स्ट्रा ले रहा हूँ ये आपकी प्रिपरेशन को स्ट्रॉन्ग करने के लिए मैं ले रहा हूँ। बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है और ये बहुत आपके लिए यूजफुल रहेंगे क्लोज टेस्ट में, सेंटेंस इंप्रूवमेंट में, सेंटेंस करेक्शन में। तो इनको भी आप ध्यान से आप याद करिए और इस वीडियो को कई बार देखिए, और आपको 2 या 3 बार आप इस पूरे वीडियो को देखते हैं तो आपको ये पूरा अच्छे तरीके से ग्रेस्प हो जाएगा। Employee resorting to, employee resorting to, ठीक है। मेलिशियस मेथड्स मतलब पॉलिटिक्स है और अपना ऊपर उठने के लिए किसी व्यक्ति को नीचे गिराना या उसकी बुराई करना, ये सारे मेलिशियस मेथड्स होते हैं। और इसका आंसर होगा आपका 1। तो इस तरीके से इन सेंटेंसेस को आप करेक्ट कर सकते हैं। चलिए next sentence,
The manager has called you because he has an urgent. देखिए दो मतलब है, एक तो बिजनेस का मतलब व्यापार होता है और एक बिजनेस का मतलब काम भी होता है। जैसे मुझे उससे कोई काम है
या आपको इससे कोई नहीं होना चाहिए, या आपको इससे कोई काम नहीं होना चाहिए। जैसे इंग्लिश में बोलते हैं is none of your business, मतलब ये आपका मतलब नहीं है, काम नहीं है।
तो उस सेंस में
हम इसको यूज करते हैं तो ये अनकाउंटेबल होता है।
है बिजनेस, ठीक है। तो यहां पर हम बोलेंगे urgent piece of business, urgent piece of business। और जो पीस जो वर्ड है वो किस किस के साथ हम लगा सकते हैं? देखिए पीस ऑफ वर्क, क्योंकि वर्क अनकाउंटेबल होता है तो पीस ऑफ वर्क हम बोलेंगे। और पीस ऑफ एडवाइस, एडवाइस भी अनकाउंटेबल है तो पीस ऑफ एडवाइस बोलेंगे। पीस ऑफ लैंड, जैसे पीस ऑफ लैंड का मतलब होगा एक जमीन का एक टुकड़ा या प्लॉट, उसको हम बोलेंगे पीस ऑफ लैंड, क्योंकि लैंड में तो वो पूरी जमीन ही आ जाएगी, तो इसलिए सही इसका एक्सप्रेशन है piece of land. Piece of paper, ये इस तरह के करेक्ट एक्सप्रेशंस हैं। तो यहाँ पर हम बोलेंगे an urgent piece of business, क्योंकि उसको एक अर्जेंट काम है आपसे, उसके लिए वो यूज हो रहा है, तो इसलिए यहाँ पर बिजनेस नहीं आएगा बल्कि an urgent piece of business आएगा। और आंसर होगा यहाँ पर आपका 2, ठीक है। मतलब अर्जेंट की जगह आप
ऑफ लगाएंगे तो इसलिए आंसर इसका 2। नेक्स्ट देखते हैं, we were packed in the compartment like a tin of sardine. Sardine एक फिश होती है, एक
मछली होती है जिसको खाया जाता है, बहुत सारे यूजेज हैं उसका, उसका ऑयल भी निकलता है सार्डाइन का। तो यहाँ पर एक टिन मतलब एक बॉक्स है आपके पास और उस बॉक्स में बहुत सारी मछलियाँ हैं, ठीक है। जब हम टिन की बात करते हैं या बॉक्स की बात करते हैं तो उस
आएगी वो प्लूरल में आएगी, क्योंकि एक टिन या बॉक्स में एक चीज नहीं होगी, उसमें बहुत सारी चीजें होंगी। तो a tin should be consist of many things, so sardines should be used. Sardine is a kind of fish, तो सार्डाइन की जगह आप यहाँ पर सार्डाइंस यूज करेंगे, ठीक है, वो सही होगा इसमें, क्योंकि अ टिन ऑफ सार्डाइंस, और ये आपका आंसर होगा 4। बहुत इंपॉर्टेंट सेंटेंस है ये, आपका IBPS bank clerk में आ चुका है इस तरह का सेंटेंस। नेक्स्ट देखते हैं, I have to cut my hair before I go to the birthday party of my friend. <clears throat> मुझे अपने बाल काटने हैं बर्थडे पार्टी में जाने से पहले। नॉर्मली हम अपने बाल खुद नहीं काटते, हम सैलून में जाते हैं, बार्बर से कटवाते हैं। नॉर्मली ऐसा होता है, मतलब 99.99 और इवन 100% केसेस में ही ऐसा होता है कि हम अपने बाल कभी भी खुद कभी नहीं काटते, तो दूसरे से हम कटवाते हैं बालों को, काटते नहीं हैं। तो उसके लिए हम यूज करेंगे I have to get my hair cut, I have to get my hair cut. <clears throat> तो यहां पर आपका ये सेंटेंस आपका गलत है। You do not cut your hair yourself, you always get somebody or barber to cut your hair, so get my hair cut will be correct, get my hair cut, ठीक है। I have to get my hair cut before I go to the birthday party of my friend. तो इस तरह से ये सेंटेंस भी आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, और ये गेट जिसमें यूज होता है या मेक जिसमें यूज होता है, इस तरह के सेंटेंसेस आपके एग्जाम में बहुत पूछे जाते हैं, बहुत कॉमन है ये मिस्टेक।
चलिए नेक्स्ट सेंटेंस देखते हैं। ये है 7 नंबर का sentence. The topic of my article to be published in the newspaper is regarding Rio Olympics. देखिए ये है आपका एक सुपरफ्लुअस वर्ड का इसमें गलती है। जैसे ही मैं बोलता हूँ the topic of my article, the topic of my article is Rio Olympic, मेरे टॉपिक का, मेरे आर्टिकल का टॉपिक है रियो ओलंपिक्स, तो इसमें रिगार्डिंग जो है वो एक्स्ट्रा है। रिगार्डिंग यहाँ पर सुपरफ्लुअस है, इसका कोई मतलब नहीं है। The word regarding is needless and extra. The topic of my article to be published in the newspaper is Rio Olympic. ठीक है, तो इस तरह की सुपरफ्लुअस जो मिस्टेक्स होती है, रिडंडेंट वर्ड की जो मिस्टेक्स होती है, ये भी काफ़ी पूछी जाती हैं एग्जाम्स में, तो इसलिए मैंने ये सेंटेंस लिया है और ये IBPS bank PO का ही सेंटेंस है, बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए। नेक्स्ट देखते हैं, please include this as a postscript in this resignation letter. देखिए postscript to a letter, postscript to a letter होता है, पोस्ट स्क्रिप्ट को उसमें रखना नहीं है जब, बल्कि उसको जोड़ना है उसमें। आप postscript to this letter, ठीक है, आप postscript to a letter is the correct expression. Postscript के बाद हम टू वर्ड का यूज करें वहां पर, ठीक है। इन आता है
क्लोज्ड एरिया के लिए, जैसे they are sitting room, उसके लिए यूज होगा।
यहाँ पर आएगा टू आपका। तो please include this as a postscript to this resignation letter. इस तरह से ये सेंटेंस आपका सही हो जाएगा। बहुत सटल और बहुत बारीक मिस्टेक है और
IBPS clerk का सेंटेंस है, लेकिन डेफिनेटली IBPS bank PO में भी ये पूछा जा सकता है। नेक्स्ट देखते हैं, she never says a lie on Thursday because she is an ardent disciple of Sai Baba. वह साईं बाबा की एक डिसाइपल है उनकी भक्त है।
और यहाँ पर डिसाइपल की जगह डिवोटी वर्ड
एक्चुअली यूज होना,
लेकिन ये सेंटेंस ने लिया है, लेकिन सही
यहाँ पर होना चाहिए डिवोटी। वो इसमें गलती नहीं है, इसमें गलती है यहाँ पर, इसमें गलती है यहाँ पर, she never says a lie. ठीक है, लाई के साथ हम टेल वर्ड यूज करते हैं, टेल ए लाई। ट्रुथ के साथ हम स्पीक वर्ड यूज करते हैं और प्रेयर के साथ से वर्ड यूज करते हैं। I say my prayer in the morning daily. ठीक है, प्रेयर के साथ से वर्ड यूज होता है, तो इसलिए यहां पर ये गलती है आपकी और इसमें आंसर होगा आपका 2। नेक्स्ट सेंटेंस देखते हैं, I urgently need a matches box to light the fire in this chilly winter. Normally हम मैच बॉक्स बोलते हैं, लेकिन सही इसका एक्सप्रेशन है a box of matches, a box of matches, ये सही इसका एक्सप्रेशन है और वही इसमें गलती है, ये इसमें सेकंड पार्ट में गलती है और आंसर होगा इसका 2।
Next sentence, the CEO tends to depend on a consultant, an outsider who barely know the culture of the organization. इस तरह के सेंटेंस बहुत आते हैं बैंकिंग एग्जाम में। ये इसमें यहाँ पर गलती है, इसमें इसको यदि आप ध्यान से देखें तो यहाँ पर ये वर्ब में गलती है इसमें, क्योंकि कंसल्टेंट सिंगुलर है तो इसलिए यहाँ पर आपको बोलना पड़ेगा नोज। कंसल्टेंट एक ही व्यक्ति है, सिंगुलर है, तो इसलिए उस तरीके से ये सेंटेंस आपका सही हो जाएगा। बेयरली नोज कंसल्टेंट के लिए यूज कर रहे हैं हम, इसलिए ये सेंटेंस इस तरीके से आपका सही हो जाएगा। बहुत इंपॉर्टेंट सेंटेंस है ये भी। <clears throat> Next sentence देखते हैं, purpose of working hard is to achieve your goals. Purpose of, देखिए पर्पस तो किसी भी चीज का हो सकता है, वर्किंग हार्ड का हो सकता है, पैसा कमाने का हो सकता है, ठीक है, एक मकान बनाने का हो सकता है। तो किस चीज के पर्पस की हम बात कर रहे हैं? यहां पर हम बात कर रहे हैं वर्किंग हार्ड, कड़ी मेहनत करने का क्या पर्पस है। तो एक पर्टिकुलर पर्पस की हम बात कर रहे हैं। पर्पस को हम जनरल सेंस में ना यूज करते हुए एक स्पेसिफिक सेंस में यूज कर रहे हैं, पर्टिकुलराइज कर रहे हैं इस पर्पस वर्ड को। तो इसलिए पर्पस से पहले हम यहां लगाएंगे definite article the. Definite article सभी पर्टिकुलर नाउन से पहले लगाया जाता है और इसका आंसर होगा 1। ये बहुत इंपॉर्टेंट सेंटेंस है, तो इस तरीके से ये सेंटेंस आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, they rarely change the roles assigned for employees throughout the change process in the organisation. तो इसमें भी वही गलती है, वर्ड प्लस प्रपोजिशन, वर्ड के साथ कौन सा प्रपोजिशन आता है। देखिए असाइंड के बाद यहाँ पर फॉर लगा हुआ है, असाइंड के बाद आता है to, assigned is followed by to, इसलिए करेक्ट सेंटेंस होगा आपका, देखिए ये असाइन टू। और इस तरीके से असाइन का मतलब होता है उसको रिस्पॉन्सिबिलिटी देना या उसको कोई काम सौंपना, जैसे कि स्कूल्स में असाइनमेंट्स होते हैं, ठीक है। तो असाइन का मतलब होता है काम सौंपना या रिस्पॉन्सिबिलिटी सौंपना। तो असाइन के बाद आता है टू। नेक्स्ट सेंटेंस ये है, next sentence, I am accustomed with hard work and generally do not get tired easily. मतलब कड़ी मेहनत करने का आदी हूँ, आदत है, और जनरली मैं जल्दी नहीं होता, जल्दी से थकता नहीं हूँ। तो इसलिए यहाँ पर एकस्टम्ड के बाद यहाँ पर हम लगा सकते हैं, यहाँ पर हमें लगाना चाहिए टू, एकस्टम्ड टू, ठीक है, गलत है, और एकस्टम्ड टू यहाँ पर वर्ड यूज होगा और इसका आंसर होगा भी। एकस्टम्ड का मतलब होता है यूज टू, यूज टू का इक्विवेलेंट है ये, और बहुत एग्जाम में, कई एग्जाम्स में ये पूछा गया है और आता ही रहता है एग्जाम्स में। नेक्स्ट देखते हैं, he has no affection with anybody including the member of his own family. ठीक है, उसको किसी भी व्यक्ति से कोई प्यार नहीं है, और चाहे वो उसके फैमिली के मेंबर ही क्यों ना हो, और बाहर वाले व्यक्ति से भी उसको कोई प्यार नहीं है। तो ये सेंटेंस का मतलब है he has no affection for,
He has no affection for. Affection is for and affectionate is followed by to, मतलब अफेक्शन के बाद फॉर आएगा और अफेक्शनेट के बाद टू आएगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये दो वर्ड मैंने लिए हैं, बहुत इसको आप ध्यान से देखिए, अफेक्शनेट, अफेक्शन फॉर, और आंसर होगा इसमें 3। नेक्स्ट देखते हैं। Many employees are hesitate to volunteer to assignment in a foreign country because language and cultural issues. का सेंटेंस है SBI bank PO का 2012 का ये सेंटेंस है, SBI bank PO का, और बहुत इंपॉर्टेंट सेंटेंस है। और इसी तरीके के सेंटेंस आपके IBPS bank PO का अभी जो एग्जाम होने वाला है उसमें आएंगे, डेफिनेटली आएंगे, चाहे वो सेंटेंस करेक्शन के फॉर्म में आए, चाहे Sentence Improvement के फॉर्म में आए, इसी तरीके के सेंटेंस आएंगे। और ये टिपिकल बैंकिंग सेंटेंस है। देखिए, मैनी एम्प्लॉइज are, are के बाद हम आर के बाद लगाना चाहिए यहाँ पर एडजेक्टिव, जैसे they are, are के बाद अब मैं क्या लगाऊंगा, they are intelligent, smart, ठीक है, they are hard, मतलब आर के बाद जो सेंटेंस are के बाद जो वर्ड आ रहा है वो क्या आ रहा है, वो एडजेक्टिव आ रहा है। तो इसलिए यहाँ पर मैनी एम्प्लॉइज are मतलब मैनी एम्प्लॉय कैसे हैं उसकी मैं विशेषता यहाँ बताने की कोशिश कर रहा हूँ, एम्प्लॉइज की, एम्प्लॉइज को डिस्क्राइब करने की कोशिश कर रहा हूँ। तो इसलिए यहाँ स्टेट का जो एडजेक्टिव फॉर्म है वो आएगा, और हेजिटेट का एडजेक्टिव फॉर्म है हेजिटेंट, ठीक है, शंकालु होना या होना, तो यहां पर सही वर्ड होगा हेजिटेंट। तो here we want to describe the quality of mind of employees which should be described by using a word or an adjective. Correct will be hesitant, not hesitate. Verb है, ठीक है, not hesitate. I do not hesitate. Hesitate एक वर्ब है, टेंट आपका एडजेक्टिव। तो इस तरीके से ये सेंटेंस सही होगा। SBI bank PO का ये सेंटेंस है। देखते हैं, as a member of the cabinet, Iyer had the opportunity to observe debates and see which they were. यदि आप ध्यान से एग्जामिन करें एक एक पार्ट को तो देखिए के आ जाएगी इसमें। As a member of the cabinet ये सही है, अय्यर हैड the opportunity ये सही है, to observe debates and see they were resolved. इसमें which word का क्या यूज है, which word का कोई सेंस नहीं बन रहा। इस कहने की कोशिश कर रहा है कि कैबिनेट का मेंबर होने के नाते अय्यर को यह मौका मिला, अय्यर के पास ये अपॉर्चुनिटी थी कि वो डिबेट्स को देखे और ये चीज़ भी देखे कि किस तरीके से रिजॉल्व किया जा रहा है, उनको किसी प्रॉब्लम को सुलझाया जा रहा है। तो यहाँ पर विच की जगह आप यहाँ पर and see how they were resolved, क्योंकि डिबेट्स को हम हमेशा रिजॉल्व करते हैं। He also observe how the debates were resolved. तो उस तरीके से ये सेंटेंस आपका सही हो जाएगा। ये हाउ यहाँ पर हम लगाएंगे और इस तरह के सेंटेंस करेक्शन को उनके सही मिस्टेक मात्र सही तरीका है कि एक एक पार्ट को सही तरीके से जाए, ध्यान से पढ़ा जाए और एरर निकल के आ जाएगी। और पूरे सेंटेंस को आप पढ़ते हैं तो आपको एरर निकालने में दिक्कत होगी। एक एक पार्ट को आप देखिए, जैसे यहाँ से यहाँ सेकंड पार्ट देखिए, फिर थर्ड पार्ट देखिए, फिर फोर्थ पार्ट देखिए, उसके सारी वर्ब कौन सी लगी हैं, उसमें आपका प्रपोजिशन कौन से लगे हैं, सारे देखिए और तुरंत आपका एरर निकल के सामने। तो इसमें होगा आपका answer 4। They asked him how did he received the wound, but he refused to answer. देखिए they asked him, ठीक है, they asked him, ये बिल्कुल सही है। अब यहाँ पर देखिए डिड के साथ फर्स्ट फॉर्म आती है, डिड के साथ फर्स्ट फॉर्म नहीं लगी है यहाँ पर, तो इसलिए डिड हटाएंगे। एक तो इसमें डिड के साथ फर्स्ट फॉर्म नहीं लगी है और एक ये कि चूंकि ये अफर्मेटिव सेंटेंस है और अफर्मेटिव सेंटेंस में हम डिड का प्रयोग नहीं, अफर्मेटिव सेंटेंस में सिंपल यानी वर्ब की सेकंड फॉर्म का प्रयोग होगा। They asked him how he received, they asked him how he received the wound, what he, मतलब उन्होंने उससे पूछा कि उसको कैसे लगा है, ये चोट कैसे लगी है, लेकिन उसने आंसर देने दिया। प्रयोग हम अफर्मेटिव सेंटेंसेस में नहीं करेंगे। अफर्मेटिव सेंटेंसेस में जैसे ये रिसीव्ड है, ये क्या सेकंड फॉर्म है, केवल वर्ब की सेकंड फॉर्म का प्रयोग होता है, did sentences में नहीं होता। जैसे मैं बोलूं I participate in the seminar, ठीक है, और इसका अगर नेगेटिव में not participate in the seminar या did I participate in the seminar, तो डिड का प्रयोग होगा निगेटिव इंटरोगेटिव सेंटेंसेस में, अफर्मेटिव सेंटेंसेस में डिड का प्रयोग नहीं होगा। तो did should not be used in an affirmative. इसका एक्सप्लेनेशन, और they asked him how he received, how he received, ये V2 है आपका, वर्ब की सेकंड फॉर्म है, और ये आपका सेंटेंस जो है वो अफर्मेटिव सेंटेंस है, तो उस तरीके से ये आपका सेंटेंस बहुत इंपॉर्टेंट सेंटेंस है ये। नेक्स्ट सेंटेंस है a large number classmates call for the hospital when she was there. Number of, देखिए यहाँ तक सही है ये सेंटेंस, मेट्स भी सही है, कॉल्ड फॉर, कॉल्ड मीन करते हैं the hospital when she was there, तो ये वाला पार्ट भी सही है आपका, ठीक है, ये वाला सही है, ये वाला पार्ट भी सही है, केवल इस वाले पार्ट में हो सकती है। अब इस वाले पार्ट में गलती क्या हो सकती है, इसको एग्जामिन करते हैं। एग्जामिन करने के लिए सेंटेंस का मतलब निकालते हैं। मतलब क्या है इस सेंटेंस का? इस सेंटेंस है कि उसके बहुत सारे क्लासमेट्स में उससे मिलने गए जब वो वहां पर थी। जब वो वहां पर थी का मतलब है कि जब वो वहां पर या उसको कोई प्रॉब्लम थी, जब वो हॉस्पिटलाइज थी।
तो जब हमारा कोई रिलेटिव हॉस्पिटलाइज होता है तो नॉर्मली हम क्या करते हैं, हम मिलने जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आपको जो फ्रेजल वर्ब चाहिए वो मिलने जाने के लिए चाहिए, विजिट के लिए। विजिट के लिए हम बोलते हैं ऑन, विजिट के लिए हम कॉल्ड फॉर नहीं। कॉल फॉर का मतलब होता है डिमांड, किसी चीज की मांग करना। ऑन का मतलब होता है गो एंड, यानी विजिट। तो उस तरीके से ये वाला पार्ट इसमें आपका इस तरह से आएगी और इसमें आंसर होगा आपका third. A large number of her classmates called on the hospital there. तो इस तरीके से ये सेंटेंस आपका सही हो जाएगा। और अब हम देखते हैं लास्ट सेंटेंस इसका। 20 सेंटेंस लिए हैं और ये सेंटेंसेज हैं सभी के सभी। She explained to the court that even after the treatment she could not see her in her. ये तो बहुत सिंपल है, इसमें फर्नीचर में एस लगा हुआ है जो कि गलत है। फर्नीचर में एस हम नहीं, furniture is not countable so it should be written as furniture. Answer होगा थर्ड। तो इसमें मैंने ये 20 सेंटेंस लिए हैं और पिछले 10 साल के जो क्वेश्चन पेपर हैं उसमें से मैंने लिए हैं और सारे इंपॉर्टेंट सेंटेंस मुझे लगे आ सकते हैं वही मैंने इस वीडियो ट्यूटोरियल में लिए हैं। और मुझे आपको ये सारे सेंटेंस अच्छे तरीके से समझ में आए होंगे और आपको इनको आप सही आंसर आप दे पाएंगे। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं। कुछ लिंक्स, इन लिंक्स के थ्रू आप हैं डिफरेंट फोरम्स पर, लाइक फेसबुक पर, लाइक English Advantage ग्रुप में, और आप मेरा English Advantage का पेज भी लाइक कर सकते हैं। मेरा व्हाट्सएप नंबर भी दिया हुआ है, इस नंबर को आप सेव कर लें मोबाइल में और उसके बाद मुझे अपना नाम और ऐड मी लिख के भेजिए। तो इसमें व्हाट्सएप पर जो ग्रुप है गवर्नमेंट जॉब एग्ज़ाम का, बैंकिंग का, जो आपको ज्वाइन कर लूँगा, उसमें आपको उसमें आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं और सारे नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहेंगे। तो सबसे पहले इस नंबर को आप सेव करिए 9893719933 और उसके नाम जरूर लिखिए और ऐड मी करके आप भेजिए और आप उस ग्रुप में ऐड हो जाएंगे और नोटिफिकेशन सारे मिलते रहेंगे। और इसमें ID भी दिया हुआ है, इसके थ्रू आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं डेफिनेटली। तो यदि आपको ये वीडियो यूजफुल लगा है अपने एग्जाम के लिए और आपकी सक्सेस के लिए तो ज़रूर लाइक करिए, शेयर करिए अपने फ्रेंड्स के साथ और कमेंट करके मुझे बताइए कैसा लगा आपको ये वीडियो, सक्सेस के लिए ये कितना यूजफुल है। और यदि आप फर्स्ट टाइमर हैं और तो ज़रूर ज़रूर हमारे साथ जुड़िए। मैं आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ इस चैनल पर और आपकी सफलता के लिए मैं हूँ और आपको इस तरह के वीडियो मिलते रहेंगे। और डेफिनेटली जुड़ते हैं हमारे साथ, सब्सक्राइब करते हैं तो आपको सारे नोटिफिकेशंस थ्रू सारे वीडियोस के मिलते रहेंगे। और एक रिक्वेस्ट मैं और करना चाहूँगा कि इस चैनल पर जितने भी वीडियो हैं सारे लिस्ट में हैं, इंग्लिश की अलग प्लेलिस्ट है, हिंदी की अलग प्लेलिस्ट, सारे वीडियो आप देख लीजिए, उससे आपका कॉन्फिडेंस बहुत ज़्यादा बूस्ट हो जाएगा और काफ़ी आपको चांसेस बन जाएंगे, क्योंकि कॉन्फिडेंस is the key. तो सारे वीडियो शुरू से आखिरी तक देखिए, बहुत सारे करीब 180 के आसपास वीडियो, सारे वीडियो आप देख लेते हैं तो आपको बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंस आ जाएगा। तो thank you very much for watching and I wish you all the best for your bright future. Thank you.